हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z7 Android mobile phone में आप जो है color correction setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये color correction setting जो है ना इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको इस पेज के अंदर आपको सबसे नीचे आपको एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट एंड display, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब आपको ना टेक्स्ट एंड display के इस पेज में आपको ये color correction का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। color correction पे सिलेक्ट करना है, अब color correction का ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको ना ये ऑप्शन मिलेगा यूज़ color correction, ठीक है। इसके ठीक सामने जो बटन दे रखा है ना, इसे आपको सिलेक्ट करना है, तो ये सेटिंग आपकी इनेबल हो जाएगी, यानी ऑन हो जाएगी, ठीक है। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन में जहाँ कहीं भी आपके कलर्स होंगे, चाहे चाहे वो आपके ऐप आइकन्स के color हैं, ठीक है, चाहे वो आपके पूरे मोबाइल सिस्टम में कहीं भी color है ना, उनका color थोड़ा फेड हो जाएगा, मतलब थोड़ा फीका हो जाएगा। देखिए जैसे ये मेरे मोबाइल फ़ोन के ऐप आइकन है, इनका जो color है ना ये थोड़ा हल्का हो गया इनका color, मतलब ठीक है। ये मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये सेटिंग जो है मैं इसे ऑफ करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इनका color जो है ना, ये फेसबुक का color अब ये नॉर्मल कंडीशन में आ गया, ठीक है। तो आप color correction setting को जैसे ही आप इनेबल करते हैं ना, तो इनका जो color होता है ना वो थोड़ा फेड हो जाता है, हल्का हो जाता है। जैसे आप फेसबुक का color देखिए थोड़ा फीका हो गया, ठीक है। तो ये सेटिंग ऐसे काम करती है, आपके पूरे मोबाइल सिस्टम में ये सेटिंग अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। जहाँ कहीं भी आपके कलर्स होंगे उनका color फेड हो जाएगा। तो ये सेटिंग ना इस तरीके से काम करती है इनेबल होने के बाद। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में टाइप करना है यूज़ color correction, ठीक है, या फिर आप जो है color correction आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर जो है हम यूज़ color correction यहाँ पर टाइप कर लेते हैं इस तरीके से, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है हम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको रिलेटेड अगर इसके नीचे अगर ऑप्शन ये दिखाई दे जाएगा, ठीक है, यहाँ पर इसके नीचे, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना पड़ता है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देता है ये यूज़ color correction या color correction टाइप करने से, तो आपको यहाँ पर जो क्या करना है, टेक्स्ट एंड display, जो सेटिंग का बाहरी नाम है उसको आप यहाँ पर टाइप करना है, तो आपको टेक्स्ट एंड display का ऑप्शन ये मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस टेक्स्ट एंड display पे सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन आपको ना डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा आपको, और यहाँ पर आपको color correction का ऑप्शन मिल जाएगा इस पेज में, ठीक है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है सेटिंग को ढूंढने का।